जीला पुलिस अदिक्षक सिद्दार चौदरी के निर्देश पर नहारगड थाना प्रभारी राकिष चौदरी के नेतुरतों में नहारगड पुलिस को बड़ी सफलता मिली है 11 गुंटल 22 किलो डोड़ा चुरा पकड़ा है जानकारी के अनुसार मुगबीर के सूचना पर एक सफेद रंग के पिकप जिसके उपर नारंगी रंग की तिरपाल है जो निर्धारी कोलवा रोड तरफ से आ रही थी जिसकी नहारगड पुलिस द्वारा तस्दीक करते हुए निर्धारी कोलवा रोल पर शनीदेव मंदिर तहुचकर घेराबंदी की गई जिसमें निर्धारी करफ से सफेद रंग के पिकप नमबर MP 14 GC 1169 जिसके उपर नारंगी रंग का तिरपाल बाना था लेकिन चालक ने पुलिस को देखकर पिकप को भगाने की कोशिश की जब पुलिस ने पिकप के पीछे गाड़ी लगई तो आरोपी पिकप छोड़ कर फरार हों गया पिकप के अंदर से फ्लास्टिक के काले रंग के 51 बोरो में डोड़ा जूरा पाया गया जिसमें 11 पुंटल 22 किलो डोड़ा जूरा पुलिस ने वारा जब्स किया गया लेकिन फिलाल आरोपी अभी फरार है जिसके केमत लगबग 11,22,000 रुपे बताई जा रही है फिलाल पूरे मामले के पुलिस द्वारा जांच की जा रही है मंसौर जिली के नहारगर से लली चंकर रहकर की रिपोर्ट